भाई el clasico el clasico है, चाहे प्री सीजन हो चाहे वो फ्रेंडली, मतलब ये फ्रेंडली तो नहीं था खैर, चाहे वो प्री सीजन का गेम हो या फिर आपका लीग का गेम हो या फिर आप कहीं भी खेल लो जाके दुनिया के किसी कोने में, el clasico, el clasico की हाइप, el clasico का क्रेज और el clasico में जो एक राइवलरी वाला फैक्टर निकल कर आता है ना, वो आज हमें पिच पर दिख रहा था। मैड्रिड और Barcelona हर एक चैलेंज के लिए ऐसे जा रहे थे जैसे भाई ये उनके लिए मैच एक यूसीएल फाइनल के बराबर हो, और वो देख के मजा आता है क्योंकि आप फ्रेंडलीज अगर देख रहे हो तो आपको उनमें कंपटीशन नहीं दिख रहा, आपको उनमें इंटेंसिटी नहीं दिख रही। बट पूरे मैच में इस, इस आज के गेम में आपको एक भी बार ये देखने को नहीं मिला कि दोनों टीम में से किसी ने भी अपनी इंटेंसिटी ड्रॉप की हो। Barcelona जीती है one nil, congratulations first of all to all the Barcelona fans. But I think मैं यहाँ पे मैड्रिड फैंस को एक जरूर मैसेज देना चाहूंगा कि गाइज ये प्री सीजन है और प्री सीजन के बेसिस पर आप ये मत सोचना कि आप सीजन में एक कमजोर टीम बनकर उतरने वाले हो, क्योंकि वहां चेल्सी अपने दो गेम हार चुकी है, वहां यूनाइटेड अपने you know तीन गेम जीती है, एक ड्रॉ किया है। तो अगर चेल्सी की बात करूं मैं तो Chelsea is not the weak you know weak team, और यहाँ पे अगर मैं यूनाइटेड की बात करूं तो United is not the best team. उन्होंने लिवरपूल को चार नील हराया था, तब भी मैंने यही बोला था it's just a pre season game. तो मैड्रिड फैंस, आपकी टीम में अभी benzema नहीं है, आपकी टीम में अभी hazard को मैच फिटनेस गेन नहीं हुई है, उस पर आएंगे, लेकिन पहले बात करते हैं Barcelona की। तो भाई Barcelona की आज जो टीम उतरी फील्ड के ऊपर वो काबिले तारीफ थी। क्यों? क्योंकि उनके हर एक प्लेयर ने परफॉर्मेंस दी। शुरू करूंगा मैं उनकी नई साइनिंग्स के साथ। आप ये कह सकते हो कि Lewandowski को थोड़ा टाइम लगेगा जेलअप होने के लिए, क्योंकि बायर्न म्यूनिख का जो स्ट्रक्चर था वो काफ़ी डिफरेंट था Barcelona के सेटअप से, और Lewandowski खुद को उतना गेम में इन्वॉल्व नहीं कर पाए क्योंकि सबसे पहली बात उनका पहला स्टार्ट था। दूसरी चीज, आठ साल नौ साल एक सेटअप में खेलने के बाद जब आप एक नए सेटअप में खेलने आते हो तो आपको एडजस्ट होने में थोड़ा टाइम लगता है। I think Xavi के लिए ये एक बहुत बड़ी you know एक तरीके से चैलेंज रहेगा कि कितना जल्दी वो Lewandowski को सेटल कर पाएंगे इस Barcelona के सेटअप में। raphinha भाई, पहली बात तो what a गोल भैंचोद, that was a blinder, that was a crazy crazy goal. उसके साथ भाई अगर आप फर्स्ट हाफ की बात करो ना, फर्स्ट हाफ में Raphinha and Araujo were the two of the best players. Araujo का गेम रीड करने का स्टाइल, अराहो का चैलेंजेस विन करने का तरीका, अराहो का बॉल डिस्ट्रीब्यूशन आज के गेम में, एवरीथिंग वाज ऑन पॉइंट। उसने विनीशियस को भाई निकलने नहीं दिया। विनीशियस को पहले हाफ में you know उसने ज्यादा कुछ करने का मौका दिया नहीं। वहीं Raphinha time and time again whenever he was getting the ball he showed everyone के why Barcelona were ready to pay 55 million as a straight upfront fee. तो ये दिखाता है भाई कि Barcelona ने जिन प्लेयर्स पर गैम्बल खेला है you know इस मार्केट में, वो आज के गेम में पे ऑफ करता हुआ दिखा हमें। इवन क्रिस्टेंसन भाई, बा-, Barcelona वाला क्रिस्टेंसन और चेल्सी वाला क्रिस्टेंसन अगर मैं कंपेयर करूं तो आज के गेम में भले ही वो वन ऑफ गेम हो सकता है क्रिस्टेंसन का, बट जमीन आसमान का अंतर था।
हम देख रहे थे कि एक टाइम पर हम कह रहे थे कि एरिक गार्सिया और क्रिस्टनसन की जोड़ी कैसे काम करेगी। आज तो अच्छी काम की भाई, उन्होंने hazard को शांत रखा, उन्होंने रोड्रिगो को शांत रखा, उन्होंने विनीशियस को शांत रखा। तो Barcelona ने इस गेम में हमें एक ग्लिम्स दिखाया कि हम उनसे सीजन में क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और जैसे कि मैंने कल लाइव लाइव स्ट्रीम में जब मैं वॉच अलोंग कर रहा था, मैंने ये चीज़ बोली भी थी कि इस बार Barcelona के ऊपर प्रेशर रहेगा। क्यों रहेगा? क्योंकि जब आपको एक ही सीजन में Lewandowski, Raphinha, Christensen, Franck Kessie, you know, और अगर जूल्स kounde भी आ जाता है, अगर और dembele को आपने रिन्यू किया है, अगर ये सारे प्लेयर्स आपको मिल रहे हैं ना और बोर्ड आपको इतनी बैकिंग दे रहा है, तो Xavi के ऊपर अब प्रेशर रहेगा डिलीवर करने का। आज इस गेम में उन्होंने बेसिकली Real Madrid को एक भी शॉट ऑन टारगेट लेने नहीं दिया और बेसिकली Barcelona तीन चार नील से जीत सकती थी अगर Ansu Fati शुरू में वो फर्स्ट हाफ में मिले दो चांसेस को बरी कर देते, प्लस अगर एक, एक वो लेट पेनल्टी शाउट भी थी, बेसिकली हैंड हुआ था, अब वो ओद्रियोज़ोला का था या वेलेहो का था वो समझ में नहीं आया मुझे, बट हैंड बॉल तो थी वो डेफिनेटली और उस पर पेनल्टी मिली, मिलनी चाहिए थी, बट क्योंकि वीएआर नहीं था और नेकेड आई से तो पहले हमें भी समझ में नहीं आता, वो तो जब रिप्ले दिखाया गया स्क्रीन के ऊपर तब पता चला कि अरे भाई वो पेनल्टी शाउट था। तो यहाँ पर Barcelona की आज की परफॉर्मेंस के बेसिस पर Barcelona फैंस इस बात का अंदाजा लगा सकते हैं कि उनकी टीम एक बेटर शेप में दिखेगी उसके कंपैरिजन में जो वो लास्ट सीजन थे। और यहाँ पर अगर मैं मैड्रिड की बात करूँ तो भाई मैड्रिड के लिए बहुत सारे लोग ये बोलेंगे कि hazard ने प्रॉमिस किया था, hazard ये करेगा, hazard वो करेगा, hazard ऐसा खेलेगा, hazard वैसा खेलेगा। hazard को इतने टाइम के बाद आपने एक्शन में देखा है, hazard पहले से बेटर शेप में है फिटनेस वाइज, लेकिन मैच फिटनेस और जिम फिटनेस एक अलग चीज हो गई। अब यहाँ पर मैच फिटनेस के लिए उसको गेम टाइम मिलना जरूरी है, तभी उसको मैच शार्पनेस आएगी। और यहाँ पर मेरे लिए ना सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो देखनी hazard के सिनेरियो में वो ये है कि वो कितने दिन तक खुद को फिट रख पाएगा इस मैच प्रेशर की वजह से, क्योंकि पिछले दो तीन सीजन में hazard ने अपने आप को एक ऐसा प्लेयर you know बना के साबित किया है जो कि कांच के एक बेसिकली घर की तरह है, जिसमें आप पत्थर मारोगे तो वो ढह जाएगा। आज के गेम में एक तरीके से डिसजॉइंटेड सी लग रही थी मैड्रिड की फ्रंट लाइन, क्योंकि benzema नहीं थे आगे और विनीशियस हम सबको पता है भाई, विनीशियस का अगर पिछला सीजन इतना अच्छा गया था तो उसमें बहुत बड़ा रोल benzema का था, क्योंकि benzema अपने ऊपर इतना प्रेशर ले लेते हैं जिससे कि विनीशियस को बहुत फ्री स्पेस मिलता है ऑपरेट करने के लिए। लेकिन आज जब benzema नहीं थे, hazard क्योंकि बेटर शेप में नहीं थे, और आपको पता है कि आपके पास अगर एक benzema जैसा प्लेयर नहीं, क्योंकि benzema की सबसे अच्छी बात पता है क्या है कि वो गोल स्कोर ना भी करे तो भी वो बहुत ही क्रूशियल रहता है टीम के कंट्रीब्यूशन के लिए, क्योंकि उसका ऑफ द बॉल मूवमेंट, उसका बॉल डिस्ट्रीब्यूशन, उसकी पोजिशनल अवेयरनेस वो एक अलग लेवल की है। वो आप hazard से इस पॉइंट ऑफ टाइम पे एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि hazard की प्रेफर्ड जो पोजीशन है वो है आपकी लेफ्ट विंग की पोजीशन। तो ये एक जो सीन हम देख रहे हैं और हम देखना चाहते हैं बेसिकली मैड्रिड में कि मैड्रिड benzema के बिना क्या करेगी। एक चीज तो आज पक्की बात हो गई कि मैड्रिड को प्लेयर चाहिए भाई नंबर नाइन की पोजीशन में, मारियानो के बस की बात नहीं है, मारियानो से नहीं होगा। और rudiger की अगर मैं बात करूं आज के el clasico में, तो rudiger वाज ब्रिलियंट भाई, rudiger was absolutely fantabulous. Rudiger ने बेसिकली उस लेफ्ट बैक एरिया को, जो कि उसमें उनका नेचुरल रोल है भी नहीं, उसको अच्छे से जस्टिफाई किया, you know अपने मैनेजर के ट्रस्ट को उन्होंने दिखाया कि क्यों मैनेजर ने उनको लेफ्ट बैक पोजीशन में डाला था। एंड एक गोल खाने के बाद मैड्रिड ने थोड़ी इंटेंसिटी दिखाने की कोशिश की थी, बट Barcelona का डिफेंस बहुत शार्प है भाई। Barcelona की मिडफील्ड में इतने ज़्यादा ऑप्शंस हैं। मैं सब लोग बात पता है, बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि चुआमेनी पर हंड्रेड मिलियन वेस्ट हो गए, ये हो गए, वो हो गए। एक तो फैंस की इतनी बड़ी एक जो प्रॉब्लम मुझे लगती है ना, वो यही है कि डार्विन न्यूनेज अगर दो गेम में उसने ओपन गोल मिस कर दिए, Darwin Nunez is a waste. Tchouameni आज की गेम में उतना अच्छा नहीं कर पाया तो ही is a waste. अरे भाई सीजन शुरू होने दो, सीजन में दस से बारह गेम होने दो। जब दस से बारह गेम हो जाएंगे ना, तब आपको क्लियर आइडिया पता चलेगा कि प्लेयर है कैसा, प्लेयर की कैपेबिलिटीज क्या है, प्लेयर की क्वालिटीज क्या है। अब सोचो यही सारे फैंस हैं जो कि कह रहे हैं कि यूनाइटेड को पैट्रिक शिक को लाना चाहिए, मैड्रिड को पैट्रिक शिक को लाना चाहिए। भाई पैट्रिक शिक को लाने से सिनेरियोज चेंज नहीं होंगे। पैट्रिक शिक को लाना is like inviting another Luka Jovic, क्योंकि वो भी बहुत बड़ा गैम्बल था जब वो फ्रैंकफर्ट से आया था, क्योंकि रेबिच, आपके जोविक और आपके सेबेस्टियन हालर, इन तीन का ट्रायो जो था बेसिकली फ्रैंकफर्ट में, वो एक अलग लेवल पर परफॉर्म, परफॉर्म कर रहा था। बट फ्रैंकफर्ट और मैड्रिड में जमीन आसमान का अंतर है। ऐसी आप अगर पैट्रिक शिक को लेके आओगे, पैट्रिक शिक रोमा में काम नहीं किया और उसके बाद वो गया, ठीक है, वर्ल्ड कप में उसने अच्छा परफॉर्म किया, अभी भी वो ठीक खेल रहा है, लेकिन मैड्रिड एक अलग level of perfection you know demand करती है, एक अलग लेवल ऑफ डेडिकेशन डिमांड करती है। तो उस चीज के लिए हमें भाई टाइम देना पड़ेगा। और फ्लोरेंटिनो पेरेस को पता है और बेसिकली प्लेयर्स को पता है कि उनको कैसे ऑपरेट करना है। जैसे जैसे सीजन आगे बढ़ेगा वैसे वैसे आप ज्यादा अच्छे तरीके से टीम्स को फॉर्मुलेट होते देखोगे। And Madrid fans, pre season है भाई, ट्रॉफी नहीं हारे हो, प्री सीजन हारे हो, चिल करो, चिल करो। एंड Barcelona फैंस, अच्छा है मैच जीते हो, बट प्री सीजन है, अभी रियल चैलेंजेस आने बाकी हैं। सेलिब्रेट करो बट ओवर हाइप मत करना, क्योंकि ओवर एक्सपेक्ट भी मत करने लगना टीम से। पता चले सीजन शुरू हो और आप शुरू में दो तीन गेम हार जाओ तो फिर आप लोग you know एकदम से बवाल मचाना शुरू कर दो। तो be realist, be realistic as things you know as things stands, you are in a better position, but just wait for the season to start. All right.